असलाम अलेकुम क्या हाल चाल है? सब ठीक ठाक है? गुड वेरी गुड जी जनाब तो हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी फॉनेमिक राइन की क्लास अच्छा जी लास्ट क्लास में याद है हमने क्या पढ़ा था या भूल जाते हैं आप लो कि हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था हमने पिछली क्लास में क्या काम किया था हमने किया था लास्ट क्लास में न्यू वर्ड्स ब्लेंड करके पढ़ना याद है ना कि हमने ब्लेंडिंग की थी और blending के साथ हमने नए words बनाना सीखे थे ऐसे ही किया था हमने हमने बहुत सारे words देखे थे बहुत से words को पढ़ना सीखा था sounds को blend करके new words बना के हमने पढ़े थे उनकी pictures भी देखी थी फिर आपने उनकी coloring भी की थी है ना? आज हम एक और interesting activity करेंगे उसके लिए आपने क्या करना है कि जल्दी से अपनी book open कीजिए सबसे पहले जल्दी से book open कीजिए बल्कुल prayer 2 की आप phonemic rhyme की book open कीजिए और book का page number 4 निकाल लेजे hurry up ठीक सबने book open कर ली page number 4 भी निकाल लिया अच्छा जी क्या नसर आया कौन सी activity है इस page पे matching yes हम matching करेंगे आज भई अच्छा अब हम देखते हैं हमें सबसे पहले क्या देखना होता है सोचिए yes सबसे पहले तो हम देखते है date तो जल्दी से date का काम complete कीजिए आप लिखिए या अपनी मामा से लिखवा लिजे ठीक है अच्छा उसके बाद हम क्या देखते है page पे icons yes जल्दी से फिर icons देखिए यहाँ पे here we have two icons on this page यहाँ पे दो icons है first icon में क्या है अरे वाँ first icon में एक pencil है जो picture को sound से match कर रही है line बना के है ना देखे matching हो रही है सामने से इस icon में तो इस icon का क्या मतलब है match साथ repeat कीजिए match good क्या है match यह icon किस चीज़ का है match यानि हमें matching की activity करनी है और next icon very good आपने भी बोला ना फॉरंस है यह तो color का icon है पिल्कुल इसकी तो हमें बहुत अच्छे से पहचान हो गई है इसका मतलब हमें इस page पे कितने काम करने है भई दो काम करने है here we have to do two work on this page पहले matching करनी है चलिए आपने देखी इस page को आपने देखा ना इस page को pictures भी मौजूद है और side में हमारे पस इनके नाम भी लिखे हुए है words भी लिखे हुए है हमने इन words को blend करके पढ़ना सीखा था ना चले अब इनकी हम matching करेंगे आप अपनी pictures के साथ तो सबसे पहले हम एक दफा सारी चीजे देख लेते पहले words read करें कि क्या-क्या लिखा है चले यह पहले words read करते है क्या लिखा है भई cat good k at cat very good k at cat cat yes इसके बाद है bat b at bat b at bat bat इसके बाद next क्या लिखा है this is mat good m at mat m at mat mat फिर है fat f at fat f at fat good और क्या है rat very good rat good r at rat r at rat rat और क्या है hat yes hat h at hat h at hat hat very good sabar just अच्छा अब सामने जल्दी से देखिए के pictures किन चीजों की बनी हुई है सबसे पहले किस चीज की picture है जल्दी से बताइए mat very good this is a mat good mat के बाद किस चीज की picture है cat good this is cat very good उसके बाद क्या है dog है और dog कैसा लग रहा है fat fat dog लग रहा है fat good अच्छा फिर है bat good bat की picture मौझूद है और bat के बाद क्या बना हुआ है hat yes hat very good और hat के बाद सबसे आखिर में किस चीज की picture मौझूद है rat की क्या है rat good चले अब हम matching करते है ठीक है अब मुझे बताइए सबसे पहली picture तो है mat की ठीक अब side में words लिखे हुए है अब mat आपको पढ़ना आता है hmm चलिए जल्दी से hmm at mat है आपके ने क्या करना है आपने mat की picture से mat word को match कर देना है ठीक है जल्दी से एक line से match कीजिए very good अच्छा next picture है cat अब ज़रा देखिए के cat कहां पर है देखे word ढूने या picture ढूने हम तो दोनों ढून सकते है क्योंकि हमें दोनों आता है हमें words read करना भी आता है और हमें pictures की भी पहचान है है ना good अच्छा हम अगर देखें के cat है ठीक है तो cat कहां पर लिखा हुआ है कहा है cat where is cat क्या ये लिखा है cat no ये लिखा है cat good very good सबसे उपर cat लिखा है तो जल्दी से cat को cat की picture से match कर दीजे जहरी आप very good a client बना लिए आपने matching complete कर ली जबर्दस अच्छा उसके बाद picture किस चीज़ की माजू होता है fat doggy fat fat अब ज़रा ढूंडिये words में से जल्दी से fat कहां पर है जल्दी से ढूंडिये in words में से जल्दी अरे वाँ आपने तो पहचान लिया कहता है आपको very good at fat at fat fat जल्दी से fat को fat doggy picture से match कर दीजे good फिर किस चीज़ की picture bat की bat पढ़ना आता है न हमें जल्दी से जूंडिये bat कहां लिखा है is this bat no second one is bat yes b at bat b at bat b at bat जल्दी से bat को bat की picture से match कर दीजे उसके बाद क्या है हमारे पास picture में hat yes और hat का word जूंडिये जल्दी से कहां है भई कहां है ये वाला है no where is hat is this hat no yes यहां पर सबसे आखिर में लिखा हुआ है hat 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 जल्दी से hat को head की picture से match कर दीजे अब last picture है rat की वो तो हमें बासा नहीं मल जाएगा rat रह गया है जैसे match करना है तो जल्दी से पढ़िए r at rat rat को जल्दी से rat की picture से match कर दीजे देखा कितनी जल्दी और कितनी असानी से हमने सारी matching complete कर ली किस-किस trees की matching किये हमने क्या words से किस trees की picture सी हमारे पास सबसे पहले क्या था cat good k at cat फिर था bat bull at bat उसके बाद mat m at mat yes very good फिर है fat at fat very good फिर था rat good r at rat very good and last में है hat at hat very good तो सब ने अपनी matching complete कर ली साथ सार जबर्दस भई बहुत ही अच्छे बच्छे हैं सब आच्छा अब हमें last activity क्या है color की ठीक है ना तो जल्दी से आपके पास जो pictures मौजूदें जो तस्वीर हैं उन सब में जल्दी से complete कर लीजे पेज की तस्वीर यानि पिक अपनी teacher को send करेंगे ठीक है ओके जी अल्ला हाफिज